नमस्कार, मल है तो कल है इस वीडियो की लेक्चर सीरीज में आज हम एक और चीज़ के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, मल की अलग अलग प्रॉब्लम्स के बारे में हम आजकल बात कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं। तो उसी में आज मल या फिर जो स्टूल पास होता है आपको, उसमें आज हम बात कर रहे हैं ऐसी चीज़ के बारे में जिन लोगों को बहुत कड़क मल आता है। जी हाँ, बहुत कड़क हार्ड स्टूल आता है, इतना ज़्यादा कड़क मल आता है कि कई बार उसको फिंगर से, उंगली से उस मल को निकालना पड़ता है, पत्थर जैसा एकदम कड़क मल हो जाता है। तो जिन लोगों के साथ ये तकलीफ है उनको क्या करना चाहिए, ये प्रॉब्लम क्यों होती है और किस तरह की डाइट या खान पान या मेडिसिन यूजफुल रहेगी, पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का ओज आयुर्वेद में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में, जो कि आयुर्वेद की संहिताओं में लिखा हुआ है और उन्हीं संहिताओं में जो सही इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए हम इन वीडियोस के माध्यम से लाके शेयर करते हैं। अब आज का जो टॉपिक है उसमें हम बात कर रहे हैं कड़क मल के बारे में। कई लोगों के साथ ऐसे होता है कि उनका मल बहुत कड़क होकर आता है या इतना ज़्यादा कड़क हो जाता है कि एकदम पत्थर जैसे होने लग जाता है, स्टूल पास ही नहीं होता है और कभी-कभी वो मल मार्ग में आके अटक जाता है तो उसे फिंगर से बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ती है। ये सारी प्रॉब्लम्स या तो छोटे बच्चों में या फिर जिनकी उम्र जब बढ़ती जाती है, खास करके 60 के बाद वाले लोगों के साथ इस तरह की तकलीफें ज़्यादा देखने मिलती हैं कि मल के अंदर बहुत ज़्यादा कड़कपन हो गया। सबसे पहले समझते हैं कि ऐसा होता क्यों है, कि मल में इतना कड़कपन क्यों आ जाता है। तो जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि आपका जो लार्ज इंटेस्टाइन है, बड़ी आंत जो है, वहाँ पे जो मल के अंदर का जो भी लिक्विड भाग होता है, जो गीलापन होता है, वो एब्जॉर्ब होता है, वह सूखता है। या आयुर्वेद की भाषा में कहें तो वायु जो होती है, खास करके अपान वायु जो होती है, वो पानी को सुखाने का काम करती है। जब आपकी बॉडी में ये वायु बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, या पंच महाभूतों के लेवल पे बात करें तो जब भी आपके शरीर में वायु, आकाश और अग्नि, ये तीन महाभूत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे और ये तीनों मिलके खास करके जल महाभूत को, लिक्विड जो चीज़ है उसको कम कर देंगे, तब आपका मल बहुत ज़्यादा सूखने लग जाएगा। इसे एक एग्जाम्पल से समझे तो जैसे आप कपड़े सुखाते हैं, गीले कपड़े को आप डाल देते हैं धूप में और धूप के कारण वो कपड़ा सूख जाता है। या घर अगर बाहर बारिश हो रही है तो घर में आप कोई पंखा या ऐसा कुछ चालू करके उस कपड़े को रख देते हैं और कुछ टाइम बाद उसका जो पानी है वो सूख जाता है। तो जब भी, भी हवा और आग, जब ये दो चीज़ें ज़्यादा होगी तो क्या होगा आपके साथ, तो आपके जो मल के अंदर का एक्स्ट्रा पानीपन है वो सूखने लग जाएगा, या हम इसे कहें तो ये वात प्रकोप होने लग जाएगा, या वात पित्त का जब कॉम्बिनेशन होगा ऐसे टाइम पे ये आपको मल आपका बंधा हुआ या बहुत ज़्यादा हार्ड, बहुत ज़्यादा कड़क इस तरह का होना शुरू हो जाएगा। क्लियर? ऐसा क्यों हो सकता है? तो इसके मल्टीपल कारण हैं। कुछ लोग जो लोग की उम्र बहुत बढ़ने लग जाती है उनके साथ होता है, क्योंकि एज बढ़ने के साथ वात का प्रकोप होता है। बहुत ज़्यादा जो लोग तीखा खाने में इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत गर्मा गर्म फूड खाने में जिनको इंटरेस्ट है, या जिन लोगों को मल का सेंसेशन लगा रहता है, वो मल को नहीं मल के लिए नहीं जाते, पेट साफ के लिए नहीं जाते, कंटिन्यू उसको रोके रहते हैं, तो वहाँ पे पड़ा पड़ा मल सूखने लग जाता है। या वायु ज़्यादा बढ़ जाने के कारण, या जो लोग बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, पंखे में एसी में ज़्यादा रहते हैं, या जिनका लिक्विड डाइट, अब पानी ना तो ज़्यादा अच्छा है ना तो कम अच्छा है, जब वो पानी बहुत कम मात्रा में ले रहे हैं, इस तरह की चीज़, या खाने में से जो लोग बहुत ज़्यादा सूखा रूखा ये खाने की आदत हो गई है, जीरो तेल, जीरो जो भी आज सुन कल सुनने मिलता है, घी भी नहीं खाते, उनके साथ ये देखने मिलता है। तो क्या करें अगर मल ऐसा कड़क आ रहा है? तो कुछ चीज़ें हैं जो आप घर पे कर सकते हैं, कुछ आपको क्लिनिक या कोई आयुर्वेदिक हॉस्पिटल वहाँ जाके करना पड़ेगा। पहली चीज़, अगर मल में कड़कपन आना चालू हो गया है तो जो भी चीज़ें बहुत ज़्यादा गर्म है नेचर में, खास करके बहुत ज़्यादा तीखा, बहुत ज़्यादा कड़वा खाने की जिन लोगों को आदत होती है, कुछ लोग हैं कि सुबह उठ के एलोवेरा जूस और नीम का जूस और करेले का जूस या फिर ऐसे अलग-अलग चीज़ें लेते रहते हैं, कोई बीमारी ना होने पर भी। कई लोग <clears throat> आंवले जैसी चीज़ें, वैसे आंवला पेट साफ करने में मदद करता है पर वो भी रूक्ष है, तो कई सारे लोग ये रूखे सूखे जो जूसेस पीने की आदत होती है, आ, कुछ नहीं है फिर भी गिलोय का जूस पी रहे हैं। गिलोय क्या है? तिक्त रस डोमिनेंट औषधि है। तिक्त रस क्या करता है? आकाश और वायु डोमिनेंट होता है, तो वो सुखाने का काम कर देगा। या कुछ लोग डाइट में खाखरा, ममरा, सूखा चना, सूखा सींग, इस तरह, सींग मतलब मूंगफली, इस तरह की जो बहुत ज़्यादा सूखी चीज़ें खाने में इंटरेस्ट है जिन लोगों को, उनके साथ ये चीज़ें होती हैं, उन्हें ये बंद करना चाहिए। बाकी जो हम कॉमन बोलते हैं कि भाई मल विल का जो वेग होता है, जब आए उस टाइम पे जाओ, उसको ज़बरदस्ती रोकने की आदत मत करो। और खाने में थोड़ा सा लिक्विड चीज़ें बढ़ाने की ज़रूरत है। क्या क्या लिक्विड बढ़ा सकते हैं? सबसे पहले तो हाँ, जो लोग मिलेट्स खाते हैं उनके साथ भी हो सकता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the जो मिलेट्स हैं, बाजरा, ज्वार, रागी, ये शुष्क हैं, सूखी हैं, तो ये भी अगर ज़्यादा मात्रा में खाया तो ये भी सूखापन करेगी, ठीक है। तो एक चीज़ तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं कि आपको घी ऐड करना चाहिए। घी वात पित्त नाशक है और अच्छे से पेट साफ करने में मदद करता है। तो खाना खाते समय एक चम्मच घी, उसके अंदर एक, एक से दो चुटकी सेंधा नमक और थोड़ा सा नींबू डालकर ले सकते हैं, तो ये बहुत अच्छे से पेट साफ करने में मदद करेगा। दूसरी चीज़ कर सकते हैं कि हरे पत्ते की सब्जियां, हरे पत्ते की सब्जियों के बारे में आयुर्वेद में उसकी बनाने की टेक्निक भी बोली है और उसे सरगुण वाला कहा गया है, सरकाने वाला बोला है। तो हरे पत्ते की जो सब्जियां होती हैं जैसे कि पालक है, मेथी है, बथुआ है, चौलई है, इस तरह के हरे पत्ते की सब्जी आप क्या कर सकते हैं कि उबाल कर उसका पानी फेंक के फिर तेल या घी में बनाकर मसाले वसाले ये सब डालकर ऐसे हरे पत्ते की सब्जियां खा सकते हैं। तो ये आज के ज़माने में बोले तो उनमें फाइबर है या आयुर्वेद के हिसाब से बोले तो वो सरगुण वाली हैं, तो वो पेट साफ करने में आपकी मदद करेगी। हरे पत्ते की सब्जियां ले सकते हो। हमारे बॉडी में क्या बढ़ा है, रूक्ष गुण बढ़ा है, सूखापन बढ़ा है, इसलिए मल चिपा, मल बहुत कड़क हो रहा है। तो ये सूखापन को ख़त्म करने के लिए क्या करना होगा, चिकनापन यूज़ करना होगा। एक और चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं कि जो गर्म दूध होता है, रात को सोते समय एक ग्लास के आसपास या सोने के एक दो घंटे पहले भी लेंगे तो ज़्यादा अच्छा। हंड्रेड एम एल दूध को लेके, गाय का दूध रहा तो सबसे अच्छा, उसमें एक से या आधा चम्मच एरंड का तेल डालकर वो तेल ले सकते हैं। वो सारक है, ऑयल है, तो चिकनापन लाने का काम करेगा और मल को क्लीन करने में मदद करेगा। और एक खास चीज़ इसमें यूज़ हो सकती है कि खाना खाने के पहले मुलेठी जो होती है वो कफ का स्राव करती है, गीलापन का स्राव करती है। तो आधा चम्मच मुलेठी घी के साथ खाने के अगर पहले भी लेते हैं तो मल में जो बहुत ज़्यादा कड़कपन आने की प्रॉब्लम है वो निकाल देगा। इसके बाद भी अगर मल इन चीज़ों को करने के बाद भी बाकी छाछ वाछ जैसी खट्टी चीज़ें डाइट में लोगे वो भी फ़ायदेमंद रहेगी। ये करने के बाद भी अगर नहीं मल हो रहा तब आपको एनिमा या फिर आयुर्वेदिक जो तेल या आयुर्वेदिक काढ़े होते हैं उनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आयुर्वेदिक तेल में अलग अलग तरह के तेल आते हैं जो कि आप नज़दीकी आपके आयुर्वेद का जो भी सेंटर होगा वहाँ पर जाकर आप तेल का बस्ती ले सकते हैं। तेल का बस्ती तभी तक लेना है जब तक ड्राइनेस है, याद रखना है, क्योंकि उसको एक्सेस नहीं करना, क्योंकि हमारी बहुत बार आदत होती है एक बार अच्छा लगा चल बार बार करते रहते हैं। जब तक वो जो वहाँ पे कड़कपन बना हुआ है मल का वो निकलने तक ही यूज़ करना है। एक बार वो जब नॉर्मल कंडीशन हो जाएगी तब इतनी ज़रूरत नहीं है। खाने में आप घी जैसी चीज़ें या दूध जैसी चीज़ों का यूज़ करेंगे, हरे पत्ते की सब्जियां उसको घी वी में बनाकर खाएंगे तो ऑलरेडी आपका पेट अपने आप साफ होगा। पीने के लिए आप पूरे दिन में मुनक्के और आंवले का पानी यूज़ कर सकते हैं। बीस से पच्चीस ग्राम मुनक्का, पाँच ग्राम आंवला, दो लीटर पानी में डालकर एक लीटर करो और ये पानी आप दिन भर पीने के लिए ले सकते हो। तो ये दोनों के दोनों बहुत अच्छे सारक हैं, बहुत अच्छे पेट को क्लियर करने में मदद करते हैं और जो मल का हार्डनेस है वो उसको निकालने में फ़ायदेमंद रहेंगे। तो ये तो था उनके लिए जिनको ये प्रॉब्लम है कि मल बहुत कड़क होता है, स्टूल बहुत हार्ड होता है। अगर 60 के ऊपर हैं तो फिर उनके लिए आप बस्ती का कोर्स करके लीजिए, नज़दीकी जो भी आपका सेंटर होगा आयुर्वेद का, आठ दिन का एक योग बस्ती नाम का कोर्स होता है, जिसमें पहले दिन तेल, फिर काढ़ा, फिर तेल काढ़ा, तेल काढ़ा, ऐसे करके करते हुए तेल से ख़त्म करते हैं। पाँच तरह, पाँच दिन आपको तेल का बस्ती देते हैं और तीन दिन काढ़े का। तो इससे आपकी बड़ी और छोटी आंतों का अच्छे से क्लीनिंग होने के साथ साथ वहाँ पे नरिशमेंट भी मिलता है और जो एक्स्ट्रा वात का प्रकोप हुआ है वो वात को कंट्रोल होने में फ़ायदा मिलता है। एक और चीज़ इसमें बहुत फ़ायदेमंद देखने मिलती है, वो है मूंगफली का तेल। जी हाँ, मूंगफली का तेल पंचभौतिक चिकित्सा में दाता शास्त्री जी ऐसे करते थे कि वो चिंचा लवण नाम का एक तेल वो बोलते थे। मतलब मूंगफली का तेल लेकर उसमें जो इमली होती है और थोड़ा नमक डालकर वो तेल बनाकर पीते थे। तो आप सिंपल सा दो चम्मच मूंगफली का तेल लो, उसमें थोड़ा सा इमली और थोड़ा सा सेंधा नमक, ऐसे घर पे तुरंत यूज़ करने के लिए भी, वो पीने के लिए आप खाली पेट यूज़ कर सकते हो सुबह। तो दो चम्मच मूंगफली तेल में थोड़ी सी इमली और दो चुटकी सेंधा नमक डाल के आप पीने के लिए यूज़ करेंगे गर्म पानी से, तो वो भी आपको बहुत अच्छे से पेट को क्लियर करने में मदद करेगा। तो ये तो था उनके लिए जिनको मल बहुत कड़क होने की तकलीफ़ है। मल है तो कल है, आगे लेक्चर सीरीज़ में हम और ऐसे वीडियोस लाते रहेंगे। ये सारे वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं, आपको इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, वो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।